Hello everyone and welcome back to my YouTube channel. So guys, कैसे हो आप सब लोग? I hope आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे and I am also doing very well. And guys, आज की वीडियो होने जा रही है बहुत ही जादा interesting and बहुत ही जादा helpful आप सभी के लिए because आज की वीडियो में मैं एक क्रीम का रिवी कोने जा रही हूँ जो बहुत ही जादा affordable cream है और only 10 रुपीज पे वो क्रीम आती है and which is Joy की aloe vera light moisturizing cream and guys, जैसे की आप देख सकते हो, ये क्रीम बहुत ही जादा cute and tiny सी है 10 रुपीज की ये क्रीम आती है, बहुत ही जादा affordable है और actually ये इसका trial pack है, इसका बड़ा वाला variant भी आता है वो around 120 रुपीज का आता है, तो ये इसका छोटू सा trial pack है and guys, आप इसकी packaging देख सकते हो, बहुत ही cute सी इसकी packaging है बहुत ही प्यारी सी, cute सी, tiny सी packaging है and light green करके टब में आती है ये क्रीम और इसमें लिखा हुआ है, joy pair yellow light moisturizer skin cream 48 hours moisturizer non-sticky hydration and 50 ml का ये product है और आप देख सकते हो guys, ये बहुत ही जादा cute packaging के साथ आती है travel friendly मैं ऐसे बोलूँँगी, बिकाज ये बहुत ही कम space लेगी आपके purse में और easily आप इसे carry कर सकते हो and guys, back side में भी इसकी detail mention की गई है 10 rupees की ये cream है, 3 years की आपको यहाँ पर shelf life मिल जाएगी and 10 rupees में बहुत ही अच्छी deal है ये guys, when you open this cream, you can see product कित्मा जादा मिल रहा है आपको 10 rupees में product की quantity बहुत ही अच्छी मिल रही है so guys, अगर आप इसकी बड़ी वाली packaging नहीं खरिजना चाहते तो आप इसका trial pack खरी सकते है ये 10 rupees की आती है and ये बहुत ही ज़्यदा affordable है easily आपके purse में आ जाती है ये cream and guys, आप इसको अपने handbag में traveling के time पे ले जा सकते हो ये बहुत ही ज़्यदा affordable and बहुत ही ज़्यदा cute सी इसकी packaging है so guys, joy के product में पहले भी use कर चुकी हूँ but ये cream मैंने first time purchase करी है and guys, मैंने इसका trial pack इसलिए खरीदा because मैं इससे test करना चाहा रही थी कि ये मेरे skin को suit करती है या नहीं फिर मैं इसका बड़ा वाला pack लोंगी so इसलिए मैंने ये aloe vera वाला variant खरीदा है because ये वाला मैंने कभी use नहीं किया था and guys, इस cream में क्या लिखा हुआ है मैं अभी आपको quickly पढ़के बता देती हूँ and इसमें लिखा हुआ है joy payor aloe light moisturizer skin cream and guys, इसमें लिखा हुआ है ये non-sticky cream है and 24 hours तक आपके skin में ये hydration बना के रखेगी so guys, ऐसा ये cream claim करती है कि ये non-sticky formula है और आपको ये 24 hours तक hydration देगी so guys, मैं अभी आपको इस cream का formula दिखा देती हूँ किसका formula कैसा है so guys, आप देख सकते हो ये है light green color के cream और मैं अभी आपको इसको अपने hand पे blend करके दिखाऊंगी so guys, actually मैं ये बहुत ही ज़्यादा lightweight cream है और इतनी ज़्यादा lightweight cream है कि आपको even feeling नहीं होगा कि आपने अपने face पर cream लगाई है इसकी जो consistency है guys, वो थोड़ी gel type में लगती है but ये hydration देती है, ये बात सच है और बहुत ही ज़्यादा moisturizing है और बहुत ही ज़्यादा soft ये cream है guys, इसका formula ऐसा है ना कि अगर आप इसे face पर लगाऊगे तो बिल्कुल भी heavy feel नहीं होगा और बहुत ही ज़्यादा lightweight ये cream है मैं इसे अपने face पर भी लगा चुकी हूँ बहुत बार इसलिए मैं आज इसका honest review आपनों के साथ share करी हूँ बहुत ज़्यादा lightweight ये cream है guys इसका formula non-sticky है और जब आप इसे अपने face पर लगाऊगे तो आपको लगईगा ही नहीं कि आपने कोई cream लगाई है ये बहुत ज़्यादा naturally लगती है face पर and guys इसकी जो फ्रेगनेंस है बहुत ज़्यादा beautiful है and aloe vera gel जैसे इसकी फ्रेगनेंस है जो original aloe vera gel होता है वैसी इसकी हलकी हलकी सी फ्रेगनेंस है बहुत अच्छी है बहुत ज़्यादा soothing ये cream है तो इसकी smell आपको bother नहीं करेगी because इसकी जो फ्रेगनेंस है वो थोड़े time बद फेड हो जाती है so guys अगर आपको ऐसी cream पसंद है जो बहुत ज़्यादा lightweight हो और plus आपको hydration भी दे तो ये cream आपके लिए best है and guys इसे dry skin वाले भी use कर सकते है and oily skin वाले भी इसे use कर सकते है मेरी skin है dry मैं apply करती हूँ तो बहुत अच्छे से hydrate करती है मेरे skin को and अगर आपकी oily skin है तब भी आप इसे use कर सकते हो बद थोड़ा कम quantity में because इसमें hydration भी है moisturizing effect है तो आप इसे थोड़ा कम quantity में लेकर use कर सकते है अपने face पर joy की इस aloe vera cream को आप अपने face पर as a night cream भी लगा सकते हो ऐसा कि इस cream में mention किया गया है इसमें aloe vera तो आपको पता ही है aloe vera के फाइदे कितने सारे हमारे skin के लिए हमारे face से wrinkle, pimples, skin, nissan, black spot जैसी problem को aloe vera remove करती है trust me यह cream बहुत ही अच्छी है बहुत ही ज़्यादा affordable है travel के लिए आप इसे खरी सकते हो और अगर आपको बहुत ज़्यादा affordable cream चाहिए तब भी आप इसे ले सकते हो ऐसे night cream भी use कर सकते हो daytime में भी आप इसे use कर सकते हो and dry skin and oily skin people दोनों ही type के skin वाले से use कर सकते है so guys मैं ऐसे अपने face पर apply करके दिखा रही हूँ आप लोगों को तो आप लोग easily देख सकते हो यह cream कितनी ज़्यादा light weight है so guys आप देख सकते हो कितनी easily ए cream skin में blend हो गई कितनी जल्दी observe हो गई इसकी blendability इतनी अच्छी है इतनी awesome है even आपको लगे गई नहीं कि आपने face पर कोई cream लगाई है इतना ज़्यादा light weight इसका formula है formula इसका outstanding है guys यह cream बहुत अच्छी है and एक moisturizing effect आपको मिलता है plus आपको कोई चिप-चिपा फिल नहीं होगा because non-sticky एक cream है मैंने थोड़ा ज़्यादा quantity में लगा कि दिखाई आप लगो को but जब आप इसे लगाओगे तो थोड़ी सी quantity में लगाना थोड़ी सी quantity इसके enough होती है and बहुत long time तक आपको hydration देगी एक cream and guys मुझे तो इक cream बहुत अच्छी लगी आज की वीडियो आप लोगों को पसंद आई हो और helpful रही हो तो please make sure मेरे चैनल को like करें share करें and subscribe करें Thank you so much for watching my video